हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर EngineeringMahemaics BSc स्टूडेंट। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। स्टूडेंट, यहां पे मैंने जो LinearAlgebra की जो सीरीज है वो स्टार्ट करी है और vector space, vector subspace, इन पे मैं काफ़ी सारे कंसेप्ट बता चुका हूं और आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं algebra of subspaces. स्टूडेंट, यहाँ पे अब प्रूव करेंगे कि जो vector subspaces होते हैं आ, वो यहाँ पे उनका जो इंटरसेक्शन होता है वो भी Subspace होता है और आ, उनका जो यूनियन है वो तभी Subspace होगा जब वो एक दूसरे में कंटेन करेंगे, राइट। तो ये दो थ्योरम मैं आज आपको प्रूव कराने वाला हूँ। तो इससे जो प्रीवियस वीडियोस हैं वो आप एक बार आई टेप पे जाके देख लीजिए ताकि आपको ये जो वीडियोस हैं आपको अच्छा समझ में आए। इसमें मैं आपको बता दूं कि मेरा जो नया चैनल है जहां पर मैंने जनरल एप्टीट्यूड के वीडियोस अपलोड करना स्टार्ट किए हैं। इसमें अगर आप CSIR NET की तैयारी कर रहे हैं with life science, physics, chemistry, mathematics, तो मेरा नया चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। सो यहाँ पे आई टेप पे जाके मेरे वो वाले वीडियोज भी आप देख सकते हैं। सो स्टूडेंट देखेंगे यहाँ पे algebra of subspaces में सबसे फर्स्ट थ्योरम है वो ये है कि any arbitrary intersection of arbitrary intersection of uh, subspaces, that is the intersection of any family of subspaces of vector space is subspace. मतलब यहाँ पे अगर कोई vector space है तो उसके जितने भी subspaces होंगे उनका जो इंटरसेक्शन होगा वो भी क्या होगा, Subspace होगा। आपको ये प्रूव करना है, राइट। तो ये एग्जाम में बड़ा प्रूफ पूछा जाता है, तो कैसे करेंगे? Let V be the vector space and W is equal to intersection of Wi be the intersection of any family of subspace of V and I being any index set. Since zero belongs to WI, हमें यहाँ पे देखो अल्टीमेटली अगर आपको किसी को भी Subspace प्रूव करना है तो उसके लिए कंडीशन होती है A alpha plus B beta क्या होना चाहिए आपका, उसमें होना चाहिए, राइट। अगर हम बात करें A comma B belongs to F है and alpha comma beta belongs to W है, तो ये भी किसमें आना चाहिए, W में आना चाहिए, राइट। अगर ऐसा हो जाता है तो हमारा काम हो जाएगा। तो हमें यहाँ पे इंटरसेक्शन को प्रूव करना है, तो यहाँ पे इंटरसेक्शन में आ जाना चाहिए। तो हम ये प्रूव करेंगे कि A alpha plus B beta भी क्या है, इंटरसेक्शन में, जहां पर ए बी जो है वो कहां से आ रहा है, एफ से आ रहा है, राइट, फील्ड का एलिमेंट है, राइट। तो सबसे पहले हम ये प्रूव करेंगे कि ये नॉन एम्प्टी इंटरसेक्शन जो है वो क्या है, नॉन एम्प्टी, हम ये प्रूव करेंगे, राइट। तो देखिए हम क्या करेंगे, चूंकि हमारे पास W1, W2 ये सब क्या है, वेक्टर स्पेसेस हैं, तो ऑब्वियसली जीरो एलिमेंट तो 100% होगा ही होगा, और जीरो एलिमेंट अगर हर W में है तो उसके इंटरसेक्शन में भी होगा, राइट। तो बड़ा सिंपल सा है इसमें, इसका मतलब इसका जो इंटरसेक्शन है वो क्या है, नॉन एम्प्टी है। अब आपसे बोला जा रहा है कि हर सब जो W है वो Subspace है V का, राइट। अगर वो Subspace है तो हम यहाँ पे इजीली इसको प्रूव कर सकते हैं। हम क्या करेंगे, दो एलिमेंट फील्ड के लेंगे, A और B फील्ड से एलिमेंट लिया, एंड अल्फा बीटा जो है वो हमने कहां से लिया, इंटरसेक्शन से लिया, मतलब हर W में लिया, क्लियर है। मतलब W1 में भी है, W2 में भी, W3 में भी है, right. Where A and sorry यहाँ पे alpha and beta belongs to क्या आएगा, यहाँ पे WI आएगा, है ना, for all I, since W I is the subspace of V। और वैसे मैं आपको बताना चाहता हूं कि हम यहाँ पे ऐसा भी कर सकते हैं कि A comma B belongs to मैंने क्या लिया यहाँ पे एफ में ले लिया, एंड अल्फा कोमा बीटा जो है वो हमने ले लिया W1 W2 सब में ले लिया, है ना। अगर ये सब में है तो इसका मतलब ये इंटरसेक्शन में भी होगा, है ना।
डब्ल्यू आई में भी होगा, राइट, है ना। तो वही हम लोग यहाँ ले रहे हैं, है ना। अगर ये डब्ल्यू आई में तो हम जानते हैं कि चूंकि डब्ल्यू यहाँ पे सब स्पेस है तो A alpha plus B beta, मतलब ये जो होगा A alpha plus B beta, है ना, चूंकि W, W one subspace है तो ये डब्ल्यू वन में भी होगा, ये डब्ल्यू टू में भी होगा, है ना, डब्ल्यू थ्री में भी होगा, डब्ल्यू फोर में होगा, इसका मतलब ये इंटरसेक्शन में भी हो जाएगा। और अगर ये इंटरसेक्शन में हो गया तो ये हमारी जो कंडीशन है, सब स्पेस कंडीशन, उसको क्या कर देगा, ये सेटिस्फाई कर देंगे। तो वही हम करने वाले हैं कि A B belongs to field है और alpha comma beta belongs to W I है, where alpha and beta belongs to W I. तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, consequently A comma B belongs to field and alpha comma beta belongs to W I. तो हम क्या करेंगे, A alpha plus B beta, हम जानते हैं ये डब्ल्यू में होगा बिकॉज हर डब्ल्यू जो है वो सब स्पेस है, तो सब स्पेस की कंडीशन को ये क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। और हर डब्ल्यू में है तो हर, हर उसके इंटरसेक्शन में भी होगा, और इंटरसेक्शन में होगा इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, for all A comma B belongs to F and alpha comma beta belongs to intersection W I, इसका मतलब ये हमारे पास क्या होगा, सब स्पेस हो जाएगा, because A alpha plus B beta क्या आ रहा है, इंटरसेक्शन में जा रहा है। और ये हमारी कंडीशन होती है सब स्पेस को प्रूव करने की, जो प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको समझा रखी है, तो आई पे जाके आप देख सकते हैं। स्टूडेंट बात करेंगे हम the union of two subspace is subspace if and only if, if one is contained in the other. आपको ये प्रूव करना है कि अगर ये सब स्पेस तभी होगा जब ये एक दूसरे में क्या करे, कंटेन करे, राइट। तो हम सॉल्यूशन लेंगे, let V F be the sub vector sub vector space and W one and W two be the two subspace of V F, है ना। हम मान लिया कि ये दो जो है ये क्या है, डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू क्या है, सब स्पेस है वी एफ का। फर्स्टली लेट अस सपोज, अगर हमने सपोज कर लिया, देखो आपको ये प्रूव करना है कि वो सब स्पेस तभी होगा उसका यूनियन जब वो एक दूसरे में कंटेन करे। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम ये लेके चलेंगे कि एक दूसरे में कंटेन करेंगे तो हम उसको प्रूव करेंगे कि ये सब स्पेस है। फिर हम नेक्स्ट लेके चलेंगे कि ये सब स्पेस है तो ये एक दूसरे में कंटेन करेंगे, राइट, दोनों प्रूव करेंगे, राइट। तो पहले मैं ये लेके चल रहा हूं कि W1 जो है वो W2 में कंटेन कर रहा है और W2 W1 में कंटेन कर रहा है, तो यूनियन हमारे पास सब स्पेस होगा, राइट। फिर नेक्स्ट जो पार्ट है कन्वर्सली हम ये प्रूव करेंगे कि W1 union W2 subspace है, है ना, तो ये W1 और W2 क्या करेंगे, एक दूसरे में कंटेन करेंगे, राइट। तो देखिए हम सबसे पहले let VF be the vector space and W1 W2 be the two subspace of VF। Firstly let us suppose W1 is subset of W2 and W2 is subset of W1, contain कर रहा है ना। इसका मतलब क्या होगा, जो इसका यूनियन होगा, है ना भैया, ये इसके अंदर जा रहा है और ये इसके अंदर जा रहा है, इसका मतलब क्या होगा, दोनों में से कोई एक होगा, वैसे दोनों हो नहीं सकता, दोनों होगा हो गया तो मतलब दोनों बराबर ही हो जाएंगे, राइट। तो या तो ये इसके अंदर कंटेन कर रहा है या फिर ये इसके अंदर कंटेन कर रहा है। अगर ये इसके अंदर कंटेन कर रहा है या फिर ये इसके अंदर कंटेन कर रहा है तो उसका जो यूनियन होगा वो या तो W2 के बराबर होगा या फिर W1 के बराबर होगा। और हम जानते हैं कि जो W2 है वो सब स्पेस है, या फिर अगर ये W1 के बराबर होगा तो ये भी सब स्पेस है। भैया अगर ये W2 के बराबर हुआ ये सब स्पेस तो ये भी सब स्पेस हो जाएगा, W1 के बराबर हुआ W1 सब स्पेस है तो ये भी सब स्पेस हो जाएगा। तो हम easily therefore the W1 intersection union W2 is also subspace of V since W1 and W2 are subspace. तो ये तो हमारा पार्ट प्रूव हो गया। अब हमें प्रूव करना है कन्वर्सली। कन्वर्स में हमें क्या प्रूव करना है कि इसका जो यूनियन है वो सब स्पेस है। हम ये प्रूव करेंगे कि एक दूसरे W1 जो है वो W2 में कंटेन करेगा या फिर W2 W1 में कंटेन करेगा, right. So conversely let W1 union W2 be the subspace of VF, then we are prove that W1 is subset of W2 and W2 is subset of W1. So we shall prove its contradiction. हम इसका contradiction लेंगे। Contradiction मतलब ये लेंगे कि मान लीजिए कि ये W1 जो है ये W2 के अंदर कंटेन नहीं कर रहा है, मान लीजिए कंटेन नहीं कर रहा है, है ना, ठीक है, ठीक है ना। तो हमें ये प्रूव करना है, suppose that W1 is not a subspace and W1 and W2 is not a subspace of W1, right. तो हम यहाँ पे ये प्रूव करेंगे कि ये जो W1 है वो W2 का अंदर कंटेन नहीं कर रहा है, वैसे हमें ये प्रूव करना है कि ये कंटेन कर रहा है, राइट, है ना। तो हम कॉन्ट्राडिक्शन लेके आएंगे, राइट। हमने मान लिया कि W1 जो है वो W2 में कंटेन नहीं कर रहा। अगर कंटेन नहीं कर रहा है इसका मतलब कोई एक ऐसा एलिमेंट होगा इस W1 में जो W2 में नहीं होगा। मान लीजिए वो अल्फा है, है ना। अल्फा जो है वो W1 में तो है पर W2 में नहीं है, बिकॉज वो इसका सबसेट नहीं है, राइट। एंड हमने ये लिया कि W2 is not subset of W1, हमने ये लिया कि बीटा जो है वो W2 में है पर वो बीटा W1 में नहीं है, right. Now from 1 and 2 आप इन दोनों को मर्ज करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे कि अगर अल्फा जो है वो W1 में है तो इसका मतलब ये इसके यूनियन में भी होगा, ऑब्वियसली यूनियन में होगा बिकॉज एक में है तो यूनियन में दोनों, दोनों में होना जरूरी नहीं, किसी एक में हो तो भी चल जाएगा, राइट। और यहाँ पे देखेंगे आप बीटा जो है वो W2 में, तो इसका मतलब बीटा जो है वो क्या होगा, W1 यूनियन W2 में भी हो जाएगा, है ना। तो again W1 and W2 is subspace, so we have अगर alpha comma beta belongs to W1 union, अब देखो ये सब स्पेस दे रखा आपको, और अगर alpha beta W1 and W2 में है, है ना, तो इसका मतलब इसका जो सम होगा वो भी, बिकॉज क्लोज प्रॉपर्टी लगती है, तो अल्फा एंड बीटा अगर W1 यूनियन W2 में है तो इसका जो सम होगा क्लोज प्रॉपर्टी की वजह से एडिशन में W1 यूनियन W2 में हो जाएगा। इसका मतलब ये अगर इसमें है तो या तो ये अल्फा प्लस बीटा W1 में होगा या फिर W2 में होगा, अलग अलग होगा, है ना, या तो इसमें हो सकता है या फिर इसमें हो सकता है, है ना। इफ हमने मान लिया कि alpha beta, alpha plus beta है वो W1 में है, है ना, ठीक है, देन अगर ये W1 में है, ठीक है, तो हम जानते हैं कि अगर उसका जो एडिशन है वो भी, मतलब दो एलिमेंट अगर W1 में है तो उसका जो एडिशन है वो भी W1 में आएगा, तो उसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो भी वो भी W1 में आना चाहिए, राइट, है ना। तो यहाँ पे देखिए आप अल्फा प्लस बीटा हमने W1 से लिया और हमने क्या लिया, चूंकि अल्फा भी W1 में दे रखा आपको, यहाँ पे देखो ये अल्फा भी W1 में दे रखा और ये भी W1 में दे रखा, तो इन दोनों का जो डिफरेंस है वो भी क्या आना चाहिए, W आना चाहिए, और दोनों का डिफरेंस लिया तो अल्फा से अल्फा कैंसिल, तो भैया बीटा भी W1 में आ गया, जबकि हमने यहाँ लिया है कि बीटा जो है वो W1 में नहीं है, हमने लिया यहाँ पे कि beta is not belongs to W1, right, पर हमारे पास यहाँ बीटा क्या आ गया, W1 में आ गया। Since W1 is a subspace and beta belongs to W1, but from 2 we see that beta is not belongs to W1, है ना। हमने देखा कि बीटा यहाँ पे W1 में नहीं है, जबकि हमने यहाँ प्रूव कर दिया कि बीटा W1 में आ रहा है, है ना, which is contradiction, hence either W1 is subspace of W2 और W2 is subspace of W1, मतलब या तो ये इसका सब स्पेस होगा या फिर वो इसका सब स्पेस होगा, राइट, मतलब कंटेन करेगा, क्लियर है। सो इस तरीके से इस थ्योरम को हम इजीली यहाँ पे प्रूव करते हैं। So student thank you so much for watching me, और मुझे लगता है कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ ये कंटेंट आपको समझ में आ रहा होगा, और अगर आ रहा है तो आप लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट जरूर करके बताइए। सो स्टूडेंट लास्ट में मेरी जो वीडियोस है ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेरी जो वीडियोस है ये CSIR NET aptitude की प्लेलिस्ट है, और ये जो है ये मेरी LinearAlgebra की जो प्लेलिस्ट है जहां पर मैं vector space, Subspace के बारे में अपलोड कर रहा हूं। So thank you so much for watching me, bye bye.